Hi everyone, exam medicine channel में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में हम देखने वाले हैं मासिक धर्म अवकाश को। चूँकि ये जो मुद्दा है ये कई दिनों से चर्चा में रहा है। सुप्रीम कोर्ट ने इस पर क्या डिसीज़न दिए हैं उसको हम देखेंगे और इसी में हम ये देखेंगे कि मातृत्व लाभ अधिनियम 1961 क्या है, इसको भी आप सबको जानने चाहिए। आइए हम देखते हैं पूरे मामले को। देखिए, छात्राओं और कामकाजी महिलाओं को उनके मासिक धर्म के दौरान अवकाश नियम संबंधी याचिका पर सुप्रीम कोर्ट 24 फरवरी को सुनवाई करेगा। इस याचिका में क्या कहा गया था कि जो कामकाजी महिलाएँ हैं या छात्राएँ हैं उन्हें मासिक धर्म के दौरान अवकाश प्रदान किया जाए, इसी को लेकर सुप्रीम कोर्ट को 24 फरवरी को फैसला देना था। मैं अभी आपको ये भी दिखाऊँगी कि सुप्रीम कोर्ट ने उस पर क्या डिसीजन दिया है। फिलहाल हम इस याचिका को देखते हैं कि जिसने ये याचिका दायर करी थी उन्होंने क्या अपनी तरफ से कहा था। आइए आगे देखते हैं। याचिका में सभी राज्यों को इस बाबत निर्देश देने की मांग की गई है। सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ की पीठ के समक्ष याचिका का उल्लेख कर तत्काल सूचीबद्ध करने का अनुरोध किया गया है। सीजेआई ने कहा इसे 24 फरवरी को सूचीबद्ध किया जाएगा। दिल्ली निवासी शैलेंद्र मणि त्रिपाठी ने याचिका में केंद्र और सभी राज्यों को मातृत्व लाभ अधिनियम 1961 की धारा 14 का अनुपालन करने के लिए निर्देश देने का आग्रह किया था। आप देख रहे हैं कि आपको ये न्यूज़ याद हो या ना हो, अगर आपके एग्ज़ाम के पर्पज़ से हम देखें तो मातृत्व लाभ अधिनियम 1961 इस चीज़ को आपको जानना चाहिए। आइए आगे देखते हैं। अधिनियम की धारा 14 निरीक्षकों की नियुक्ति से संबंधित है और इसमें कहा गया है कि सरकार ऐसे अधिकारियों को नियुक्त कर सकती है तथा क्षेत्राधिकार के स्थानीय सीमा को निर्धारित कर सकती है। याचिका में कहा गया है कि ब्रिटेन, चीन, वेल्स, जापान, ताइवान, इंडोनेशिया, दक्षिण कोरिया, स्पेन और जाम्बिया किसी न किसी रूप में पहले से मासिक अवकाश जो है मासिक धर्म अवकाश उपलब्ध करा रहे हैं। जिन्होंने याचिका करी है उनका कहना है कि पहले से जो है ब्रिटेन में चीन, वेल्स, जापान, ताइवान, इंडोनेशिया, दक्षिण कोरिया, स्पेन, जाम्बिया जो है यहाँ पर किसी न किसी तरीके से मासिक धर्म के दौरान अवकाश के प्रावधान हैं। इसी वजह से इनका कहना है कि इन्हें भारत में भी ये चीज़ लागू करनी चाहिए। आइए अब हम देखते हैं इस पर सुप्रीम कोर्ट ने क्या अपने डिसीज़न को लिया है। आपको अलग-अलग न्यूज़पेपर में अलग तरीके के आर्टिकल्स देखने को मिले होंगे। आइए आगे देखती हूँ। देखिए, मासिक धर्म अवकाश अर्जी पर विचार करने से इनकार किया है सुप्रीम कोर्ट ने। देखिए, अलग-अलग पेपर में अलग चीज़ें हैं, जो चीज़ इंपॉर्टेंट है मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए, सुप्रीम कोर्ट ने छात्राओं और कामकाजी महिलाओं को मासिक धर्म के दौरान अवकाश देने के लिए नियम बनाने की मांग वाली जनहित याचिका पर विचार करने से इनकार कर दिया है। ठीक है, अब आइए हम आगे देखते हैं कि ऐसा क्यों है।
देखिए, अगली न्यूज़ में निकला हुआ है आपके कि सुप्रीम कोर्ट ने छात्राओं और कामकाजी महिलाओं को मासिक धर्म के दौरान अवकाश देने के लिए नियम बनाने की मांग वाली जन याचिका पर विचार करने से इनकार कर दिया। शीर्ष अदालत ने कहा, यह नीतिगत मामला है, इसलिए हम इस पर विचार नहीं करेंगे। याचिका में अदालत से राज्यों व केंद्रों को इस संबंध में नियम तैयार करने का निर्देश देने की मांग की थी। CJI justice D Y Chandrachud, justice P M Narasimha और जस्टिस जे बी पारदीवाला की पीठ ने याचिका दायर करने वाले वकील शैलेंद्र मणि त्रिपाठी से महिला एवं बाल विकास मंत्रालय से संपर्क करने को कहा है। सुप्रीम कोर्ट का ये डिसीजन रहा कि जिन्होंने याचिका करी थी उनसे कहा गया है कि आप जो है महिला एवं बाल विकास मंत्रालय से संपर्क करें इस मामले में। पीठ ने या, याचिकाकर्ता से यह भी कहा है कि यदि नियोग नियोक्ताओं को मासिक धर्म अवकाश देने के लिए मजबूर किया गया तो यह उन्हें महिला कर्मचारियों को काम पर रखने के लिए हतोत्साहित कर सकता है। याचिका में केंद्र और सभी राज्यों को मातृत्व लाभ अधिनियम 1961 की धारा 14 का अनुपालन करने के लिए निर्देश देने का भी आग्रह किया गया है। तो आपको ये चीज़ें पता चल गई होंगी कि जो मासिक धर्म अवकाश है उसको लेकर सुप्रीम कोर्ट ने अपना डिसीज़न या उस पर विचार करने से इनकार कर दिया है। उन्होंने कहा है कि ये नीतिगत मामला है और इस मामले के लिए महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के पास जाना चाहिए, जिन्होंने याचिका दायर करी थी। ये जो मुद्दा है, ये अगर आप देखें तो आपकी जो मुख्य सेविका परीक्षा होने वाली है उससे भी जुड़ी हुई है, इसलिए भी आप सबको इस न्यूज़ को देखना चाहिए। आइए अब हम इसमें जानते हैं धारा जो है आपकी अधिनियम 1961 क्या है, मातृत्व लाभ को समझते हैं। देखिए, मातृत्व लाभ अधिनियम 1961 प्रसव के पहले और बाद में कुछ अवधि के लिए कुछ जो है प्रतिष्ठानों में महिलाओं की नियुक्ति को विनियमित करता है और मातृत्व एवं अन्य लाभों की व्यवस्था करता है। ऐसे लाभों का उद्देश्य महिलाओं और उनके बच्चों का जब वह कार्यरत नहीं रहती, पूर्ण रूप से स्वास्थ्य रखरखाव की व्यवस्था करने के द्वारा मातृत्व की प्रतिष्ठा की रक्षा करता है। कुल मिला के आपको ये जानना है कि जो मातृत्व लाभ होता है, 1961 अधिनियम का कहना ये है कि जब कोई कर्मचारी महिला है, अगर प्रसव के बाद अगर वो बच्चे को जन्म देती है या गर्भपात होता है, उस कंडीशन में उसे कुछ महीनों के लिए, जैसे छः महीने पहले था, जब 2016 में कुछ संशोधन किया गया प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा, तो उसमें जो है उसके समय अवधि को बढ़ा दिया गया है। उनको पूर्ण रूप से अवकाश पे रहना होता है और उस दौरान उनकी कोई भी सैलरी जो भी उन्हें मिलती है उसमें कटौती नहीं की जाती है। आइए आगे देखते हैं। यह अधिनियम जो है कारखानों, फैक्ट्री, सर्कस उद्योग, बागान, दुकानों और प्रतिष्ठानों जो 10 या अधिक व्यक्तियों को कार्य पर लगाते हैं, मतलब ऐसा प्रतिष्ठानों, ऐसी संस्थाओं जहाँ 10 से ज़्यादा कर्मचारी काम कर रहे हैं, ये चीज़ें वहाँ लागू होती हैं, के लिए प्रयोज्य है। इसमें राज्य बीमा अधिनियम 1948 में शामिल कर्मचारी नहीं आते हैं। इसमें जो है राज्य बीमा अधिनियम 1948 में शामिल कर्मचारी नहीं आते। यह राज्य सरकारों द्वारा अन्य प्रतिष्ठानों तक विस्तारित किया जा सकता है। श्रम मंत्रालय में केंद्रीय औद्योगिक श्रम संबंध मशीनरी इस अधिनियम को प्रवर्तित करने के लिए जिम्मेदार है। सी I R M मंत्रालय का संबंध कार्यालय है और यह मुख्य श्रम आयुक्त संगठन के रूप में भी जानी जाती है। तो आपको इसके बारे में समझ में आया होगा कि ये मातृत्व लाभ अधिनियम क्या होता है, कि इस अधिनियम में कुछ प्रावधान है अलग अलग प्रतिष्ठानों के, मतलब अलग अलग ऑर्गेनाइजेशन, अलग अलग संस्थानों के अलग अलग हैं दायरे कि वहाँ पर क्या फैसिलिटीज़ है महिलाओं को लेकर, लेकिन इसका लाभ प्रत्येक महिला को मिलता है। और ये भी मैं बता दूँ कि सिर्फ ये दो बच्चों के लिए अलग है, जैसे किसी महिला के सिर्फ दो बच्चे हैं तो उनके लिए अलग प्रावधान किए गए हैं। ऐसा नहीं है कि किसी के छः हैं, सात हैं तो हर बार आपको ऐसी सुविधाएँ उपलब्ध कराती है, ऐसा नहीं है। उसमें स्पष्ट लिखा हुआ है, उसकी कुछ रूल्स है जो कि बहुत धाराएँ उसमें बनाई गई हैं और सब में एक एक फैक्ट लिखा हुआ है कि किस प्रकार से है। पर ओवरऑल आपको ये समझ में आ गया होगा कि मातृत्व लाभ अधिनियम 1961 क्या है। इसमें 1961 जो अधिनियम है इसमें डायरेक्ट संशोधन बहुत दिनों बाद किया गया था, वो भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा किया गया था 2016 में, जिसमें उन्होंने अवकाश की अवधि को बढ़ा दिया था। ठीक है, ये चीज़ें आपको जाननी चाहिए। इस वीडियो में सिर्फ इतने ही इन्फॉर्मेशन। नेक्स्ट वीडियो में नए करंट मुद्दे के साथ हम फिर मिलेंगे। तब तक के लिए टेक केयर, जय हिंद।